नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Gita Press की और Gandhi Peaceprize की। अब हाल ही में ये अनाउंसमेंट हुई है कि 2023 का जो Gandhi Peaceprize है वो Gita Press को मिलेगा। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि Gita Press की हिस्ट्री क्या है, ये किस साल में बनाई गई थी, Gandhi Peaceprize है क्या, कौन से ईयर में Gandhi Peaceprize को इस्टेब्लिश किया गया था और इससे पहले ऐसे कौन से प्रतिष्ठित वो लोग हैं या प्रतिष्ठित वो ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिन्हें Gandhi Peaceprize मिला है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment and ecology की तमाम Videos को देखने के लिए एक बार हमारी Playlists को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, अभी हाल ही में Gita Press जिसका हेडक्वार्टर है गोरखपुर में, उसको Gandhi Peaceprize देने की बात हुई है। ये जो डिसीजन है Gita Press को Gandhi Peaceprize देने का, ये एक जूरी ने डिसाइड किया जिसके हेड हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी। तो ये आपने ध्यान में रखना है। अब यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने जब इसकी अनाउंसमेंट करी तो क्या कहा कि Gita Press को ये पुरस्कार क्यों दिया जा रहा है। For its outstanding contribution towards social, economic and political transformation through non violent and other Gandhian methods. तो नॉन वायलेंट जो Gandhi का एक मेथड है और इसके अलावा और बाकी जितने भी गांधीयन मेथड्स हैं उन सब का यूज़ करके एक आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन करना किस किस में, Social, इकोनॉमिक और Political ट्रांसफॉर्मेशन में। भारत की जो Social ट्रांसफॉर्मेशन, इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन और Political ट्रांसफॉर्मेशन है उसमें अपना कंट्रीब्यूशन देना नॉन वायलेंट और बाकी जो गांधीयन मेथड्स हैं उनकी मदद से। तो इस चीज़ को रिकॉग्नाइज़ करते हुए इस साल का जो Gandhi Peaceprize है वो Gita Press को दिया गया है। अब क्योंकि Gandhi Peaceprize है तो यहाँ पे बात आती है mahatamagandhi जी की, जिनके नाम के ऊपर ये प्राइज़ रखा हुआ है। देखिए दोस्तों, mahatamagandhi से रिलेटेड मैंने सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन जो हैं वो एक अलग वीडियो में कवर किए हैं। आप सब जानते हैं कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से mahatamagandhi कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। mahatamagandhi से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो मैंने उस वीडियो में कवर किए हैं। अगर आपने वो वीडियो देख ली तो शायद ही ऐसा कोई Gandhi से रिलेटेड सवाल होगा जो आप एग्जाम में सही नहीं करके आएंगे। तो इसलिए उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। दो से तीन क्वेश्चन तो ऐसे आते ही आते हैं, खासकर अगर आप किसी छोटे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आप किसी upsc जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उसमें भी एक या दो क्वेश्चन ऐसे बड़ी बात नहीं है कि Gandhi या जो टीचिंग्स ऑफ Gandhi है उससे आ जाए। और अगर आप किसी छोटे मोटे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसमें से दो से तीन क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे, और वो जो क्वेश्चन हैं वो उस Videos के बाहर नहीं आने वाले हैं। ये मैं आपको लिख के दे रहा हूँ क्योंकि वो मैंने बहुत ही रिसर्च करने के बाद और मेहनत से बनाई है। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आपके एग्जामिनेशन के लिए वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं Gandhi Peaceprize की। Gandhi Peaceprize एक एनुअल अवार्ड है। एनुअल अवार्ड यानी साल में एक बार ये दिया जाता है। इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंस्टीट्यूट किया था 1995 में। तो ये आपने ध्यान रखना है। सवाल पूछा जा सकता है Gandhi Peaceprize जो है उसको कौन से ईयर में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंस्टीट्यूट किया था, तो उसका राइट आंसर क्या होगा, 1995। अभी जो पुरस्कार इंस्टीट्यूट किया गया 1995 में, ये कौन सी ओकेशन थी? ये ओकेशन थी जब mahatamagandhi की वन ट्वेंटी एक सौ पच्चीसवीं बर्थ एनिवर्सरी थी, एक सौ पच्चीसवीं वर्षगांठ थी। तो वन ट्वेंटी फाइव बर्थ एनिवर्सरी जो थी mahatamagandhi जी की, तब उस ओकेशन पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस प्राइज़ को इंस्टीट्यूट किया था और ये एक ट्रिब्यूट था जो कि mahatamagandhi के आइडियल्स थे। नॉन वायलेंस, बिना लड़ाई झगड़े, बिना वायलेंस किए अपने भारत को कैसे इंडिपेंडेंस दिलानी है, कैसे अपने दुश्मनों के ख़िलाफ़, अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बिना वायलेंस फैलाए लड़ाई लड़नी है, ये जो mahatamagandhi जी ने ना सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया को सीख दी है, तो इसको ट्रिब्यूट देते हुए Gandhi peaceprize जो है उसको इस्टेब्लिश किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 1995 में, जब उनकी वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी थी। अब ये जो अवार्ड है ये किसी भी व्यक्ति को दिया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि ये Gandhi peace prize government of India ने इस्टेब्लिश किया है तो ये इंडियंस को ही मिलेगा। ये किसी भी नेशनैलिटी के व्यक्ति को मिल सकता है, किसी भी रेस के व्यक्ति को मिल सकता है, किसी भी लैंग्वेज, किसी भी कास्ट, किसी भी क्रीड, किसी भी जेंडर, किसी भी व्यक्ति को Gandhi peaceprize मिल सकता है, क्योंकि यही mahatamagandhi जी की खूबी थी कि उन्होंने अपने जीवन में कभी भी जाति, धर्म, लैंग्वेज, कास्ट, रेस, नेशनैलिटी, इसके ऊपर कभी भी कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं की। जब वो साउथ अफ्रीका में रहे तब भी उन्होंने जब लड़ाई लड़ी तो वो सिर्फ भारतीयों के लिए नहीं लड़ी, बल्कि वहाँ पे जो ब्लैक Peoples थे, जो अफ्रीकन, जो नीग्रोज थे, उनके लिए भी लड़ी। उन्होंने जेंडर के लिए लड़ाई लड़ी, उन्होंने जातिवाद ख़त्म करने के लिए लड़ाई लड़ी। हमारे जो दलित समाज के भाई बहन हैं उनको mahatamagandhi जी ने ही हरि जन ये नाम दिया। हरि का मतलब होता है भगवान विष्णु, जन मतलब लोग। तो जो हमारे सो कॉल्ड छोटी जातियों, क्योंकि आप सब जानते हैं कि यहाँ पे जातिवाद है, तो जो सो कॉल्ड छोटी, अब मैं तो नहीं मानता कि बड़ी जाति छोटी जाति कुछ होती है, हम सब बराबर हैं, सब हिंदू हैं, सब भारतीय हैं। लेकिन ये जो समाज में छोटी जाति बड़ी जाति जो बनी हुई है, तो ये सो कॉल्ड जो छोटी जाति है इनको हरिजन जो शब्द था ये भी हमारे mahatamagandhi ने दिया, यानी हरिजन मतलब ये हरि के जन हैं, यानी ये भगवान के बच्चे हैं। तो इन्होंने कोई कास्ट नहीं देखी, इन्होंने कोई लैंग्वेज नहीं देखी। गुजरात से निकल के ये पूरे भारत में महात्मा बने, पूरे भारत के ये राष्ट्रपिता बने। तो हर जाति, धर्म और हर लैंग्वेज के व्यक्ति ने इनको अपनाया, इनकी आइडियल्स को अपनाया। mahatamagandhi का ऐसा पूरे भारत में रुतबा था कि कहीं पर भी अगर खड़े हो जाते थे तो वहाँ पे अगर कोई लड़ाई झगड़ा कर रहा है धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे, किसी भी चीज़ के नाम पे, लैंग्वेज के नाम पे, तो वो सारे जो हैं वो शांत हो जाएंगे। ये रुतबा था mahatamagandhi जी का। उन्होंने कोई रेस के साथ कभी भी डिस्क्रिमिनेट नहीं किया, मैंने आपको बता दिया। ना सिर्फ साउथ अफ्रीका में वो भारतीयों के लिए लड़े, बल्कि वो अश्वेत लोगों के लिए, अफ्रीकन जो ब्लैक लोग होते हैं उनके लिए भी लड़े। उन्होंने कभी नेशनैलिटी या इन सब चीज़ों के ऊपर डिस्क्रिमिनेशन नहीं करी। तो ये mahatamagandhi थे। तो ये जो अवार्ड है ये किसी भी व्यक्ति को मिल सकता है, किसी भी नेशनैलिटी, किसी भी रेस, जेंडर, क्रीड, कास्ट और लैंग्वेज, किसी भी व्यक्ति को ये अवार्ड मिल सकता है। ये जो अवार्ड है इसमें 1 करोड़ रुपये का कैश प्राइज़ मिलता है, एक सिटेशन मिलती है, एक प्लेक मिलता है, और एक ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट या हैंडलूम की आइटम जो है वो दी जाती है। तो ये सब चीज़ें उस अवार्ड में मिलती हैं जब भी किसी व्यक्ति को ये अवार्ड मिलता है। अब अभी हम कुछ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें जिनको ये अवार्ड पहले मिला है, तो उसमें आती है हमारे भारत की आन बान शान इसरो, फिर हमारे पास रामकृष्ण मिशन आता है, ग्रामीण बैंक ऑफ बांग्लादेश आता है। ये देखो कोई नेशनैलिटी नहीं देखी गई, ग्रामीण बैंक ऑफ बांग्लादेश ने अच्छा काम किया तो उसको भी पुरस्कार दिया। विवेकानंद केंद्र को मिला, कन्याकुमारी को मिला, अक्षय पात्रा को मिला, एकल अभियान ट्रस्ट को मिला, इंडिया एंड सुलभ इंटरनेशनल को मिला। तो ये कुछ ऑर्गेनाइजेशन है जिनको ऑलरेडी Gandhi Peaceprize मिल चुका है। अगर हम कुछ लोगों की बात करें तो देखिए साउथ अफ्रीका के फॉर्मर प्रेसिडेंट नेल्सन मंडेला, इन्होंने भी ये पुरस्कार जो है इनको भी मिला है। नेल्सन मंडेला जो है उनको अफ्रीकन gandhi भी बोलते हैं। दोस्तों हमारे भारत में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको gandhi उपनाम से जाना जाता है, जैसे कि अफ्रीका का gandhi, बिहार का gandhi, पहाड़ी gandhi. तो इन सारे के सारे जितने भी लोग हैं जिनको gandhi उपनाम से जाना जाता है उसको भी मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है। उस एक ही वीडियो में आपको उन सारे लोगों के बारे में जानकारी मिल जाएगी जिन्हें gandhi के उपनाम से जाना जाता है। अफ्रीकन gandhi, बिहार का gandhi, पहाड़ी gandhi और जितने भी बाकी लोग हैं जो gandhi उपनाम से जाने जाते हैं। इसके साथ साथ mahatamagandhi जो थे वो कुछ निकनेम के द्वारा भी जाने जाते थे। जैसे कि क्या आप जानते हैं कि mahatamagandhi जी को मिक्की माउस ये निकनेम किसने दिया था? mahatamagandhi जी को मिक्की माउस नाम से भी जाना जाते थे। और mahatamagandhi इतने प्यारे थे, इतने मतलब शांत थे कि उनको इन नाम से कोई दिक्कत नहीं होती थी। अब आप जानते हैं कि mahatamagandhi को किसी व्यक्ति ने नंगा बाबा भी बोला था। तो इस प्रकार के जितने भी mahatamagandhi जी को उपनाम दिए गए हैं उनको भी मैंने अलग वीडियो में कवर किए हैं। तो कुछ उपनाम जो mahatamagandhi को दिए गए और कुछ लोग जो mahatamagandhi के उपनाम से या gandhi उपनाम से जाने गए, इन सारों को मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है। और इससे पहले जो mahatamagandhi से रिलेटेड gk Questions मैंने कवर किए हैं वो एक अलग वीडियो है। तीनों वीडियोज़ के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उन तीनों वीडियोज़ को एक एक बार जरूर देखिएगा। और अगर कोई भी क्वेश्चन आपको gandhi से रिलेटेड आएगा तो वो इसी से रिलेटेड आएगा, इन तीन वीडियो से ही रिलेटेड आएगा। तो उन तीनों वीडियोज़ को आप एक बार ज़रूर देखिएगा। तो जो Gandhi Peaceprize है वो साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट नेल्सन मंडेला को मिल चुका है, जिनको अफ्रीकन gandhi बोलते हैं। इसके साथ साथ उन्हें तंजानिया के फॉर्मर प्रेसिडेंट जूलियस नायरेरे, इनको भी ये Gandhi Peaceprize मिल चुका है। अभी अगर हम रिसेंटली बात करें, क्योंकि इन्हें तो पहले मिला था, तो रिसेंटली अब अगर हम बात करें तो सुल्तान काबूस बिन सईद अल सैद, ओमान के ये सुल्तान हैं, इनको भी Gandhi Peaceprize मिला 2019 में। बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान, इन्हें भी ये पुरस्कार मिला 2020 में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ हैं जिनको ये Gandhi Peaceprize मिल चुका है। अब अगर हम बात करें Gita Press की, तो Gita Press को ध्यान रखिएगा 1923 में इस्टेब्लिश किया गया था। मैंने थंबनेल में भी यही सवाल लगाया था कि Gita Press को कब इस्टेब्लिश किया गया था, तो 1923 में। सवाल आपसे सीधा पूछा जा सकता है, तो इसको आपने ध्यान रखना है क्योंकि ये खबरों में है, इसको Gandhi Peaceprize मिला है, तो इसलिए आपने ध्यान रखना है कि जो Gita Press है उसको 1923 में इस्टेब्लिश किया गया था। ये पूरी दुनिया की जो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट पब्लिशर्स हैं उनमें से एक है। अभी तक Gita Press a whopping 41.7 crore books को पब्लिश कर चुका है। ये बहुत बड़ा नंबर है। तो 41.7 करोड़ किताबों को Gita Press जो है वो पब्लिश कर चुका है 14 लैंग्वेजेस में। और ये जो 41.7 करोड़ बुक्स हैं इसमें से 16.21 करोड़ सिर्फ और सिर्फ श्रीमद् भागवत गीता है। तो अब आप सोच सकते हैं कि जो Gita Press है वो कितनी बड़ी पब्लिशर है कि पूरी दुनिया में 41.7 करोड़ किताबें 14 से ज़्यादा लैंग्वेजेस में ये ऑलरेडी पब्लिश कर चुका है। और इस 41.7 करोड़ में से 16.21 करोड़ सिर्फ और सिर्फ श्रीमद् भागवत गीता है। तो Gita Press को कब इस्टेब्लिश किया था? 1923 में। तो ये था इस लेक्चर का एनालिसिस। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। जिन भी Videos के बारे में मैंने इस लेक्चर में बताया है, चाहे वो mahatamagandhi से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट Gk Questions हों, चाहे वो mahatamagandhi जी को दिए गए उपनाम हों, या फिर gandhi उपनाम से जाने गए लोग हों, इन तीनों का लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। एक एक करके इन तीनों को एक बार जरूर देखिएगा। Politics, economy, GK tech, geography, science, environment and ecology की तमाम Videos को देखने के लिए एक बार हमारी Playlists को जरूर चेक करिएगा। GK और currentaffairs की ऐसी Videos को देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much for watching.